DP classes की आज geography की इस श्रृंखला में हम लोग पढ़ने वाले हैं दक्कन का पठार। इन जिन लोगों ने अभी तक मेरा पहले का वीडियो देखा है वो indian geography के पहले पांच वीडियो आप देख चुके होंगे कि किस तरीके से हम क्रमशः पढ़ते जा रहे हैं भारत के प्रादेशिक वर्गीकरण के बारे में। आज हम लोग <clears throat> छोटा नागपुर का पठार, मालवा का पठार अर्थात सेंट्रल हाईलैंड पढ़ने के बाद अब पढ़ने जा रहे हैं DeccanPlateau. DeccanPlateau <clears throat> Bharat का वह स्थल है जो ऐतिहासिक है, प्राचीन है, पुरातन है। इनको हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे। यहाँ से क्वेश्चंस बहुत आते हैं और एक सबसे बड़ी बात यह है कि एग्ज़ाम में यहाँ से छोटी-छोटी पहाड़ियों के नाम बहुत ही पूछे जाते हैं, उनका क्रम पूछा जाता है उत्तर से दक्षिण। तो आज हमारी कोशिश होगी कि आपको इंडिया के मैप पर मैं उसको समझा पाऊँ और आपके एग्ज़ाम के वो सारे क्वेश्चन भी हल हो सकें। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं मैं उनको बताना चाहूँगा कि आप मेरे जो ये चैनल है इसके प्लेलिस्ट में जा कर के आप देख सकते हैं पॉलिटी, हिस्ट्री, Map Practice की और geography के जो physical geography है उससे बहुत सारे आपको लेक्चर्स देखने को मिलेंगे। नंबर ऑफ़ वीडियोज़ हैं, लगभग 80 टू 90 लेक्चर्स हैं, आप इजीली उनको देख सकते हैं। और जो भी आप पढ़ेंगे आपको किसी और बुक को पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी। छोटे से लेक्चर में आप एक पूरा चैप्टर कवर करेंगे, तो उनको पढ़ते रहिए। indian geography का ये पार्ट पढ़ने के पहले आप इन वीडियोस को ज़रूर देखें जो पहले के पांच वीडियो हैं। कम से कम इंडिया का जो फिजिकल फीचर वाला पार्ट है उसको देखें, तब आप इसको कंटिन्यू करें। आइए शुरू करते हैं दक्कन का पठार। दक्कन का पठार अगर देखें तो अगर प्राचीन काल से देखें तो ये किसका भाग है? गोंडवाना लैंड का भाग है। तो पहले तो आपके दिमाग में ये पता ही होगा, <clears throat> जब मैंने आपको पढ़ाया था ये बताया था कि टर्शियरी जो एज में जब हिमालय की उत्पत्ति होती है तो गोंडवाना लैंड अंगारा लैंड का मिलन होता है, उसके बाद एक हिमालय की उत्पत्ति होती है। तो ये बहुत ही स्थिर भूभाग है, यहाँ पर न भूकंप आते हैं, किसी प्रकार की यहाँ संचलन की गतिविधियाँ अधिक नहीं होती हैं। तो अगर देखा जाए तो ये ऐतिहासिक रूप से यहाँ पर प्राचीन काल में बहुत सारे ज्वालामुखी उद्भव हुए। अगर इसका निर्माण में जाएं तो ज्वालामुखी से निकले जो लावा होते हैं, ज्वालामुखी से, उनसे ये निर्मित है। तो लावा अगर जो मैग्मा निकलता है बाहर निकल के ठंडा होता है लावा, उससे जो क्षेत्र बनता है वो कैसा होता है? काली मिट्टी का। तो जितनी बातें मैं आपको लिखता चल रहा हूँ ये सब आपसे पूछा जाता है। काली मिट्टी का क्षेत्र होगा। अब अगर ज्वालामुखी से बना होगा तो ये क्षेत्र जो है वो कैसा होगा? तो आग्नेय शैलों से निर्मित होगा, यानी कि ग्रेनाइट शैलें होंगी वहाँ पर, नीस होगा, सिस्ट होगा, चूना पत्थर होगा, क्योंकि उनमें बहुत बदलाव भी हुए हैं, तो ज़रूरी नहीं कि सब आग्नेय ही हो, बहुत पुरानी चट्टानें हैं तो इनका अपरदन हुआ है, अपक्षय हुआ है, रूपांतरण हुआ है, इसलिए इसमें अलग-अलग प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं। अगर इसका आकार देखें तो कैसा है, आप देखें ट्रायंगुलर शेप है तो त्रिभुजाकार है। अगर इसका देखें कि कितने त्रिभुजाकार कितने एरिया में फैला हुआ है तो लगभग सात लाख किलोमीटर स्क्वायर एरिया। तो आपने देखा कि एक बहुत बड़े विस्तृत एरिया में भारत का जो दक्षिणी भाग है दक्कन का पठार, वो पूरा फैला हुआ है। दक्कन के पठार के तहत हम पढ़ेंगे किसको किसको, आइए इनकी सीमाओं को जानते हैं। तो मैंने यहाँ पर आपको कुछ ये आरेख बना रखे हैं। एक्चुअली ये पॉइंट हैं, जो जो ब्लैक लाइंस हैं वो पर्वत श्रेणियाँ हैं, जो डॉट हैं वो पर्वत शिखर हैं, और जो ब्लू लाइन आप देख रहे हैं वो रिवर्स को इंडिकेट कर रही हैं। तो इनको ये आपको याद हो जाए इसलिए मैंने इसको यहाँ पर मैप पे इंडिकेट कर रखा है। अगर इनकी लोकेशन एक बार हम लोग जान लें तो हम इनके बारे में पढ़ेंगे तो आप बहुत अच्छे से इसको समझ पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले लोकेशन, लोकेशन के बाद कैसे पढ़ेंगे दक्कन के पठार में क्या-क्या, वो आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। वीडियो को आप लास्ट तक देखिए, बहुत अच्छे से आज आपको PENINSULAR PLATEAU का जो भाग है वो बहुत अच्छे से आपको समझ में आने वाला है। <clears throat> तो देखिए अगर इसका नाम देखें तो ये कौन सा है, अभी हमने जब इसको मालवा का पठार पढ़ा था तो अब आपको बताया था ये क्या है, विंध्याचल श्रेणी विंध्यन पर्वत है। इसके साउथ में अगर देखें तो कौन सा है, सतपुड़ा पर्वत। तो अभी सबके नाम देखते जाएं। अब आप देखिए कि सतपुड़ा पर्वत ये जो है यहाँ पर सतपुड़ा और विंध्यन, विंध्याचल, इसके बीच में नदी कौन सी बहती है, तो कौन सी नदी है ये, नर्मदा नदी। तो नदियों का नाम भी साथ में हम आपको अगर लिख दें तो याद रहेगा कौन सी नदी है ये, नर्मदा नदी। <clears throat> अब इनसे संबंधित और कुछ जो स्थल हैं इनको भी एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर है महादेव पहाड़ियाँ और ये है मैकाल पहाड़ी। यहाँ पर है रामगढ़ की पहाड़ियाँ। आप इसको पूरा अगर मैं ना लिखूं तो एक बार याद समझ लीजिएगा कि पहाड़ियाँ ही हैं, रामगढ़ की पहाड़ियाँ। ये है गढ़जात हिल्स, गढ़जात पहाड़ियाँ। गढ़जात पहाड़ियाँ कई बार पूछा गया है। इसके बाद इन नदियों के क्रम में देखें तो ये नदी है ताप्ती, अब आपको याद कैसे होगा? मैंने तो प्रैक्टिस कर रखी है इसलिए याद हो गया, तो थोड़ा सा इसके बारे में आपको बताते भी चलते हैं। जब हम पढ़ेंगे ये दक्कन का पठार तो हम लोग पढ़ेंगे सतपुड़ा पर्वत से लेके कन्याकुमारी तक का भाग, यानी कि जो पूरा ये दक्षिण का भाग है ये पूरा दक्कन का ही प्रायद्वीप है। इसको हम अच्छे से समझेंगे कि इनमें कौन-कौन सी ऐसी प्रमुख उच्चावच हैं, जो टोपोग्राफी है वो कैसी है वो जानेंगे। तो देखिए सतपुड़ा पर्वत को याद कैसे करेंगे, इसमें इसमें कौन-कौन सी बातें हैं, तो सतपुड़ा पर्वत के बारे में आइए जानते हैं। सतपुड़ा पर्वत एक ऐसा पर्वत है जो कि एक ब्लॉक माउंटेन है। इसको हम यहाँ पे लिखते चलें, फिर आपको मिटाते भी चलेंगे जिससे आपको याद होता रहेगा। पहले सतपुड़ा के बारे में जानते हैं। <clears throat> एक तो ये क्या है, ब्लॉक पर्वत है। ब्लॉक पर्वत कैसा होता है, देखिए जब कभी भ्रंश घाटी होती है, जैसे मान लीजिए इसका एक ज़मीन है, ये ज़मीन का एक भाग अगर धंस जाए यहाँ पर, ये यहाँ का हिस्सा नीचे धंस जाए तो क्या होगा, और अगर ये हिस्सा धंस जाए <clears throat> तो क्या होगा, ये यहाँ पर बन जाएगी भ्रंश घाटी। क्या बन जाएगी, भ्रंश घाटी। और जो इसके ऊपर बनेगा वो क्या बनेगा, भ्रंशोत्थ पर्वत, या इसको कहेंगे ब्लॉक पर्वत। आपको पता है, मैंने अपने पिछले वीडियो में पढ़ाया भी है कि नर्मदा और तापी घाटी, जो तापी नदियां हैं वो भ्रंश घाटी से बहती हैं। तो इसके जो बीच में पर्वत है सतपुड़ा, वो कैसा होगा, ब्लॉक पर्वत। याद हो गया ईजिली। अब आप देखिए इनसे अगले अलग पॉइंट क्या है और आगे देखते हैं। तो इनके पूर्व का बहाव किसका होगा, नर्मदा। इसके पश्चिम, माफ़ कीजिएगा, इसके उत्तर का बहाव नर्मदा, इसके दक्षिण का बहाव ताप्ती की तरफ। बाकी जो नदियां हैं उनमें गोदावरी की सहायक नदियां हैं तो उनका जल उधर जाता है। <clears throat> अब आप देखिए आगे, इसमें एक पर्वत है महादेव पर्वत। महादेव पर्वत में <coughs> माफ़ कीजिएगा, महादेव पर्वत है, यहीं इसी के पास में है पंचमढ़ी। पंचमढ़ी तो पंचमढ़ी एक दर्शनीय स्थल है, तो पूछा जाता है कि किन पर्वत श्रेणियों के पास में है, तो पंचमढ़ी। यहीं पर इसकी सर्वोच्च चोटी भी है। आइए देखते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है मैकाल। मैकाल पर्वत श्रेणी जो है ये इसका पूर्वी भाग है। मैकाल पर्वत श्रेणी की सबसे खास बात क्या है ये जानते हैं। मैकाल से तीन नदियां निकलती हैं, एक उत्तर की तरफ जाती है, एक पश्चिम की तरफ और एक दक्षिण की तरफ। आइए जानते हैं वो कौन-कौन सी नदियां हैं। अगर मैकाल श्रेणी देखें तो इसका उद्गम होता है नर्मदा का पश्चिम की तरफ। नर्मदा का जल कहाँ पर प्रवाहित होगा, अरब सागर में। अगर मैकाल पर्वत श्रेणी के उत्तर की तरफ देखें किस नदी का प्रवाह होगा तो सोन नदी। सोन किसकी सहायक है, गंगा नदी की। तो देखिए सोन नदी का प्रवाह गंगा नदी में आके मिलती है, वो जाके बंगाल की खाड़ी में गिरती है। मैकाल का ही जो कुछ भाग का अपवाह है वो कहाँ है? महानदी। अब सवाल क्या पूछेगा? मैकाल पर्वत श्रेणी नहीं पूछेगा। एक्चुअली मैकाल पर्वत श्रेणी पर है अमरकंटक चोटी। क्या है? अमरकंटक चोटी। तो आपसे सवाल ये पूछेगा कि अमरकंटक वो कौन सा स्थल है जहाँ से तीन तीन नदियाँ निकलती हैं? तो मैकाल पर्वत श्रेणी भी कह सकता है या उसकी चोटी अमरकंटक। तो ज़्यादातर क्वेश्चन किससे आए हैं? अमरकंटक से। तो अमरकंटक एक ऐसा स्थल है जहाँ से सोन, नर्मदा और फिर ये क्या है, महानदी का जो नदी का प्रवाह है, तो तीन तरफ इसका नदी का प्रवाह देखने को मिलता है। तो हमने जाना अभी तक कि सतपुड़ा पर्वत के आसपास नदियों की स्थिति कैसी है, यहाँ पर पंचमढ़ी कहाँ है, मैकाल में कौन सा है, तो अमरकंटक, यहाँ पर हम लिख देते हैं अमरकंटक। अमरकंटक से नदियाँ दो डायरेक्शन में निकलती हैं, एक तो सोन, दूसरी नर्मदा, और उसी के क्षेत्र से महानदी में भी प्रवाह होता है। ये हमने जाना। आइए जानते हैं इसके बाद और कौन-कौन सी बातें हैं। तो हम देखते हैं महाराष्ट्र का पठार। अभी तक हमने पढ़ा सतपुड़ा के पर्वत के बारे में, अब इसके साउथ में आते हैं महाराष्ट्र का पठार। महाराष्ट्र की लोकेशन तो आपको पता ही होगा, महाराष्ट्र का एरिया मध्य प्रदेश से लगा हुआ, इधर कर्नाटक से लगा हुआ, तेलंगाना से लगा हुआ। तो इस महाराष्ट्र के पठार में कौन-कौन सी प्रमुख चोटियां हैं, कौन-कौन सी पर्वत श्रेणियां हैं, इनको जानते हैं, इनसे क्या क्वेश्चन आता है ये समझते हैं। देखिए महादेव तो हमने पढ़ लिया, इसके बाद यहाँ पर कौन सी हैं, तो सतमाला, सतमाला के बाद बालाघाट, बालाघाट के बाद हरिश्चंद्र। तो ये आपको तीन याद हो गई, सतमाला, बालाघाट, हरिश्चंद्र। अब इसमें क्वेश्चन कहाँ से आएगा? क्वेश्चन ये आएगा कि पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कहाँ है? तो देखिए यहाँ नासिक है, नासिक के पास में है कालसुबाई, यहाँ थोड़ा ऊपर पड़ेगा कालसुबाई, साढ़े सोलह सौ मीटर है लगभग ये कालसुबाई पर्वत श्रेणी। तो ये पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी है। इसके अलावा आपको एक और चोटी मिलेगी पढ़ने को, महाबलेश्वर। महाबलेश्वर क्यों इंपॉर्टेंट है? आप देख रहे होंगे यहाँ से एक नदी आगे निकली है। महाबलेश्वर जो है ये एक्चुअली कृष्णा नदी का उद्गम है। तो ये से आपको नदी भी याद हो जाएगी, कौन सी नदी है, कृष्णा। अभी इनकी कौन कौन सी सहायक नदियां हैं तो मैं और डिटेल में नहीं जाऊंगा, अभी जब ड्रेनेज पढ़ेंगे, अपवाह पढ़ेंगे तो आपको वो अच्छे से समझा देंगे। आपको देखिए यहाँ समझना है, indian geography में आपको मैक्सिमम जो पार्ट हैं वो आपको पढ़ने को तो खूब मिल जाते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली आप वो है कहाँ, जब तक आप उसको समझेंगे नहीं तब तक आप indian geography को नहीं समझ पाओगे।
तो देखिए, हमने पढ़ा महाराष्ट्र का जो पठार है, तो महाराष्ट्र के पठार में कौन कौन सी आ गई? महादेव से लेके सतमाला, बालाघाट, हरिश्चंद्र। अब इसमें हमने प्रमुख चोटियों को देखा कौन सी हैं, तो कालसुबाई, कालसुबाई जो है वो सर्वोच्च चोटी है। दूसरी सर्वोच्च चोटी है महाबलेश्वर, महाबलेश्वर से निकलती है कृष्णा नदी। बार बार सुनेंगे याद हो जाएगा, एक बार दोहरा लेते हैं तब आपको याद हो जाएगा। सतपुड़ा, सतपुड़ा कहाँ पर है? विंध्यन के दक्षिण में। किस नदी के दक्षिण में है? नर्मदा के दक्षिण में। दो नदियों के बीच में है। कौन कौन सी नदियों के बीच में? नर्मदा और तापी। ऐसे कहा जाए नर्मदा और ताप्ती का विभाजन किस पर्वत श्रेणी से होता है? तो सतपुड़ा। ठीक है, अब सतपुड़ा के और पूर्व की तरफ बढ़िए तो कौन सा आएगा? महादेव। महान महादेव पहाड़ी की जो सर्वोच्च चोटी है इसका नाम है धूपगढ़, ऐसे अभी याद आ गया। तो इसकी जो चोटी है सबसे ऊंची चोटी वो है धूपगढ़। इसी के पास में क्या है? धूपगढ़ के पास में पंचमढ़ी। इसके और पूर्व की तरफ चलते हैं तो कौन सी पहाड़ी आएगी? मैकाल। तो देखिए सतपुड़ा, महादेव, मैकाल, यानी कि सतपुड़ा से आगे बढ़ेंगे तो महादेव पर्वत है, इसकी सर्वोच्च चोटी धूपगढ़। मैकाल की सर्वोच्च चोटी अमरकंटक। अब अमरकंटक के बारे में मैंने आपको बताया नदियों के सोर्स के बारे में, कौन कौन सी? सोन नदी, नर्मदा नदी, महानदी, याद हो गया। महाराष्ट्र के पठार में कौन कौन सा, तो इनका क्रम भी देखिए आप, उत्तर से दक्षिण <clears throat> महादेव से शुरू हो जाता है, सतमाला, बालाघाट, हरिश्चंद्र, सब में पर्वत श्रेणी लगा हुआ है। अब इनमें प्रमुख बातें क्या हैं, तो देखिए हरिश्चंद्र यहाँ देखें तो इसकी जो पश्चिमी घाट पर सबसे ऊंची चोटी है वो कालसुबाई, और हरिश्चंद्र पर्वत श्रेणी में कौन सा है तो वो है महाबलेश्वर। महाबलेश्वर से कौन सी नदी निकलती है? कृष्णा। सबसे ऊंची चोटी कालसुबाई, दूसरी महाबलेश्वर, याद हो गया। आगे चलें, आगे देखते हैं, अब इधर की तरफ आते हैं, इस साइड में हमने इनको इस एरिया को जान लिया। अभी इस एरिया को ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे क्योंकि इनमें पहाड़ियों का क्रम भी पूछा जाता है और बहुत क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, तो इसको हम लोग इत्मीनान से पढ़ते हैं। पहले इधर देखते हैं, यहाँ पर जो छत्तीसगढ़ का मैदान है वो कैसे है। तो अभी हमने पढ़ा सतपुड़ा, फिर महाराष्ट्र का पठार पढ़ा। आइए पढ़ते हैं ये महानदी बेसिन। महानदी बेसिन का मतलब छत्तीसगढ़ का मैदान। छत्तीसगढ़ का मैदान जो है एक्चुअली वो तीन भागों से, एक रामगढ़ की पहाड़ियों के दक्षिण में, मैकाल के पूरब में और रायगढ़ की पहाड़ियां हैं। तो ये एक एरिया छत्तीसगढ़ का मैदान है, एक्चुअली ये महानदी का प्लेन है, ठीक है। तो इस एरिया में छत्तीसगढ़ का मैदान है। अब इसके इससे लगा हुआ क्या है? इससे लगा हुआ है उड़ीसा की उच्च भूमि, क्योंकि ये जो मैदान है इससे रिलेटेड कुछ यहाँ पर उच्च भूमि भी है, हाईलैंड्स भी हैं। उड़ीसा के हाईलैंड्स में कौन कौन से हैं आप देखिए, स्टेट का भी जानें कि यहाँ पर कौन सा है, बंगाल है, यहाँ पर कौन सा है, उड़ीसा। दोस्तों आप एक बार स्टेट का जो लोकेशन है वो आपको ज़रूर याद रखना चाहिए। एटलस पे आपको इसकी प्रैक्टिस करनी होगी कौन सा स्टेट कहाँ पे है। अदरवाइज़ आप ऐसे कभी नहीं याद कर पाओगे कि गुजरात कहाँ है, महाराष्ट्र कहाँ है, मध्य प्रदेश कहाँ है, क्योंकि अगर इतना बेसिक मैं इस लेक्चर में लूँगा तो वो फिर आपको समझ में नहीं आएगा। तो इसको अगर आप कहेंगे तो मैं अपने Map Practice में एक बार स्टेट की भी प्रैक्टिस कराऊंगा, लेकिन आप इसको एटलस लेके बैठ के देखें। तो उड़ीसा के उच्च भूमि में कौन सा है? तो सबसे इंपॉर्टेंट है गढ़जात पहाड़ियाँ। ये कई बार पूछा गया है एग्जाम में कि गढ़जात पहाड़ियाँ कहाँ हैं, तो ये उड़ीसा के उच्च भूमि। अब यहाँ पर एक पर्वत चोटी है उड़ीसा के उच्च भूमि में, इसका नाम है मलयगिरी। मलयगिरी क्यों आता है? मलयगिरी जो है ये चंदन के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पर चंदन के वन बहुत हैं, तो चंदन के वनों के लिए प्रसिद्ध है, <clears throat> चंदन के वनों के लिए प्रसिद्ध, ये आपको याद रहे। कौन सा? मलयगिरी। मलयगिरी कहाँ है? तो उड़ीसा की उच्च भूमि में उत्कल, इसको उत्कल कोस्ट भी कहते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर है मलयगिरी पर्वत चोटी है। अब आइए देखते हैं इसी उड़ीसा के इसमें, तो ये है महेंद्रगिरी। महेंद्रगिरी जो है वो पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है। आप देखें पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कालसुबाई। पूर्वी घाट की कौन सी है? महेंद्रगिरी। ठीक है, याद रहेगा। और ये कहाँ पर है? तो ये उड़ीसा की उच्च भूमि में। इसके बाद इससे लगा हुआ देखते हैं, इस एरिया को हमने देख लिया। अब जो एरिया बचता है यहाँ पर, ये क्या है? दंडकारण्य। दंडकारण्य। दंडकारण्य में कौन कौन सा भाग आता है? तो कुछ भाग उड़ीसा का, कुछ भाग छत्तीस आंध्र प्रदेश का और कुछ भाग छत्तीसगढ़ का, बस्तर, बस्तर जिला। तो ऐसे जो क्षेत्र है वो क्या है? दंडकारण्य। इससे लगा हुआ है तेलंगाना पठार। कौन सा? तेलंगाना पठार। सबकी लोकेशन जानते जाइए, इनसे जो प्रमुख बातें होंगी उनको हम लोग पढ़ते जाएंगे। जो पश्चिमी घाट है वो ज़्यादा ऊंचा है, जो पूर्वी घाट है वो कम ऊंचा है। वजह क्या है? जो इधर पश्चिमी घाट है इसका जो ढाल है वो पूरब की तरफ है। ज़्यादातर नदियों ने क्या किया है? पूर्वी घाट को काट दिया है जगह जगह से। तो काटने की वजह से क्या उसमें समतल मैदान बन गए, और जबकि इसका ढाल जो है तेज है तो वो सीधे नीचे अरब सागर में पहुंच जाती हैं नदियां। तो आइए जानते हैं इसके बाद कर्नाटक में आते हैं। कर्नाटक का पठार, यहाँ पर कौन सा है? कर्नाटक का पठार। अब कर्नाटक के पठार में क्या इंपॉर्टेंट है? तो यहाँ है बाबा बूंदन की पहाड़ियाँ। ये पूछा गया है कि बाबा बूंदन की पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं? तो बाबा बूंदन की पहाड़ियाँ कर्नाटक में है। ये इसकी सर्वोच्च चोटियाँ हैं बाबा बूंदन की पहाड़ियाँ, तो कर्नाटक के पहाड़ पठार में ये <clears throat> पाई जाती हैं। <clears throat> आइए अब देखते हैं इस दक्कन के पठार में और उच्चावच के श्रेणी में नीचे चलते हैं। अब यहाँ से क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए पश्चिमी घाट के जो पर्वत श्रेणी है इसको उच्च सह्याद्री, उत्तरी सह्याद्री और दक्षिणी सह्याद्री भी कह सकते हैं।
यहाँ पर अगर देखें तो गोवा के उत्तर भाग का उत्तरी सह्याद्री, इधर का दक्षिणी, लेकिन इसको पश्चिमी घाट से इसका संबोधन किया जाता है। तो जहाँ पर पश्चिमी घाट और ये पूर्वी घाट का कटा फटा देखेंगे आप तो एक क्रम है यहाँ पर पर्वत का। तो पहले इनके नाम जान लेते हैं वो कौन कौन से हैं, पढ़ते जाएंगे तो ये अच्छे से याद होंगे, अदरवाइज ये भूलते भी बहुत हैं। देखिए यहाँ पर है नीलगिरी। नीलगिरी, नीलगिरी की सर्वोच्च चोटी क्या है? तो दोदा बेट्टा। कौन सी है? दोदा बेट्टा। ये पूछा गया एग्जाम में कि नीलगिरी की सर्वोच्च चोटी क्या है, तो दोदा बेट्टा। अब नीलगिरी की लोकेशन कहाँ है? तो पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के मिलन स्थल पर क्या है? नीलगिरी है, याद रहेगा। जो आपका ऊटी पर्यटन स्थल है वो यही नीलगिरी पर ही है। तो ऊटी अगर कोई घूमने गया हो तो वो समझ जाए कि वो कहाँ पर है, नीलगिरी के, आ, जो ये नीलगिरी पर्वत है वहाँ पर। अब यहाँ पर कुछ दर्रे भी, एक दर्रा यहाँ पर है, इसका नाम है पालघाट। ये क्या, कौन सा दर्रा है? पालघाट। इसको मैं ऐसे यहाँ पे मेंशन कर दे रहा हूँ, पालघाट दर्रा। पालघाट जो है एक्चुअली केरल को तमिलनाडु से जोड़ता है। केरल को मैं टीएन लिख देता हूँ तो आप समझ जाइएगा, केरल को तमिलनाडु से जोड़ता है पालघाट। तो ये दर्रा है। ये नील जो पश्चिमी घाट है इसको ये अलग करता है। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये तीन पहाड़ियाँ हैं, इनका क्रम पूछा जाता है। देखिए इनका नाम, इसमें जब आप पालघाट से क्रॉस करेंगे तो इसमें पहला नाम मिलेगा आपको अन्नामलाई। अन्नामलाई, अन्नामलाई पहाड़ियाँ हैं ये। इसके बाद अन्नामलाई पहाड़ी और यहाँ पर दूसरी आगे पहाड़ी मिलती है इलायची पहाड़ियाँ। इलायची पहाड़ियाँ, सब में पहाड़ियाँ लगा हुआ है, आप लगा लीजिएगा। इसके बाद और देखें तो ये है पालनी पहाड़ियाँ। अब सवाल कहाँ से बनता है? अन्नामलाई, इलायची पहाड़ियाँ और पालनी पहाड़ियाँ जिस पर्वत ग्रंथि पर आकर मिलती हैं, माउंटेन नॉट पर आकर मिलती हैं, वो कौन सी चोटी है? तो वो है अनाईमुडी। कौन सी है? अनाईमुडी। मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ अनाईमुडी। आप जानते हैं कि ये दक्षिण भारत की सर्वोच्च ऊंची चोटी है ये। तो ये सर्वोच्च है कहाँ की? दक्षिण भारत की, साउथ इंडिया की। तो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अनाईमुडी। कहाँ पर है? तो अन्नामलाई, इलायची, पालनी। देखिए यहाँ पर इलायची सबसे दक्षिणी है, ठीक है। ये क्वेश्चन में बहुत बार पूछा गया है कि सबसे दक्षिणी जो पर्वत श्रेणी है, पहाड़ी है, वो कौन सी है? इलायची पहाड़ियाँ। इलायची जो पहाड़ियाँ हैं वो केरल और तमिलनाडु की सीमा पर स्थित हैं। तो इलायची पहाड़ी, अन्नामलाई और पालनी के बीच में कौन सा है? अनाईमुडी। अब इनके बाद पूर्वी घाट की तरफ बढ़ता हुआ एक क्रम है, इनका उत्तर से दक्षिण या दक्षिण से उत्तर क्रम पूछा जाता है। तो हम लोग बढ़ते हैं पालनी के आगे कौन सी है, तो ये है सेवराय, सेवराय, उसके बाद जावादी, उसके बाद पालकोंडा, उसके बाद नल्लामलाई। तो दोस्तों ये आपको इनका क्रम याद रखना होगा, क्योंकि इनका पूछा जाता है कि उत्तर से दक्षिण क्रम क्या है। तो देखिए आप नल्लामलाई, पालकोंडा, जावादी, सेवराय, फिर यहाँ पे नीलगिरी भी आ सकता है या पालिनी भी आ सकता है, पालिनी, इलायची। तो ये क्वेश्चन आप देखेंगे अगर पीठ से उठा के देखें आयोग में तो ये कई बार पूछा गया है। तो ये पहाड़ियाँ हैं, इनमें क्वेश्चन क्या-क्या बनते हैं, तो उत्तर से दक्षिण का क्रम, अनाईमुडी का स्थल, दोदा बेट्टा कहाँ पर है, नीलगिरी किनके ज्वाइंट पर है, पश्चिम में कौन है, पूर्व में कौन है, उत्तर में कौन है, दक्षिण में कौन है। इस तरीके से क्वेश्चन करके इनमें पूछे जा सकते हैं। अगर आप एग्जाम में जो अपनी बुक्स हैं उनमें आप देखेंगे तो भी आपको इसी तरीके से मिलेगा, लेकिन जब आप उसको बुक में पढ़ते हैं तब आपको याद नहीं रहता। आइए रिवाइज कर लेते हैं दोस्तों। जब जब हम रिवाइज करेंगे तो हमको बहुत अच्छे से याद होगा। हमने यहाँ पर जाना अभी छत्तीसगढ़ के मैदान को, तो छत्तीसगढ़ का मैदान महानदी का बेसिन था। तो रामगढ़ की पहाड़ियाँ, मैकाल की पहाड़ी और <clears throat> और यहाँ पर उत्कल जो भूमि है उसके बीच का एरिया है। इसके बाद देखें तो यहाँ पर दो हमें चोटियाँ मिलती हैं उड़ीसा में, एक मलयगिरी, एक महेंद्रगिरी। महेंद्रगिरी पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है, मलयगिरी चंदनों के लिए प्रसिद्ध है। गड़जात पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं, तो उड़ीसा में है। <clears throat> फिर इसके बाद में आते हैं दंडकारण्य, तीन राज्यों की भूमि है, छत्तीसगढ़, यहाँ पर उड़ीसा, यहाँ पर आंध्र प्रदेश। फिर आते हैं तेलंगाना पठार, तेलंगाना पठार के बाद आते हैं कर्नाटक का पठार, कर्नाटक के पठार में बाबा बुदन की पहाड़ियाँ फेमस हैं। फिर और साउथ में आते हैं, हमने पश्चिमी घाट देखा, तो पश्चिमी घाट में हमने देखा कि यहाँ पर सह्याद्री माउंटेन है। इसमें पश्चिमी घाट में जो जहाँ पर पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट मिलता है वो नीलगिरी है। इसके बाद साउथ में जाएंगे तो अन्नामलाई पहाड़ियाँ हैं उत्तर से दक्षिण। फिर सबसे दक्षिण में जाएंगे तो इलायची पहाड़ियाँ, उसके बाद पालनी। अगर पूर्व की तरफ बढ़े तो सेवराय, जावादी, पालकोंडा, नल्लामलाई। अब इनमें कुछ जर दर्रे हैं उनको भी याद कर लेते हैं। <coughs> दर्रे जो हैं यहाँ आपका है मुंबई, तो मुंबई यहाँ पर है नासिक और यहाँ पर है पुणे। अब आप याद कर लें कि नासिक से मुंबई को जो जोड़ता है रास्ता, इसका नाम है थालघाट। क्या नाम है? थालघाट दर्रा। ये एग्जाम में बहुत बार पूछता है कि नासिक से मुंबई को जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? थालघाट। या जो रेल मार्ग गुजरते हैं उत्तर भारत के लिए वो किससे गुजरते हैं? तो थालघाट से। अब यहाँ पुणे से जो जोड़ता है, ये नासिक हो गया है, पुणे हो गया मुंबई, पुणे को जो मुंबई से जोड़ता है ये ये मार्ग जो है ये किस दर्रे से होकर गुजरता है, तो ये है भोरघाट। तो जिन लोगों ने मेरा दर्रों का लेक्चर नहीं देखा है वो एक बार देख लें, उनको ये याद हो जाएगा। फिर भी मैं यहाँ पर बताता चल रहा हूँ कि पश्चिमी घाट पर कौन से दर्रे हैं <clears throat> जो इम्पोर्टेंट हैं। हमने आपको बताया यहाँ केरल से तमिलनाडु को जोड़ने वाला जो है वो कौन सा है, पाल घाट। तो ये हमने आपको यहाँ बता दिया। इसके अलावा आप देखें तो इलायची पहाड़ियों को, यहाँ पर इलायची पहाड़ियों के बीच में है सेनकोट्टा दर्रा। यहाँ पर कौन सा है, सेनकोट्टा दर्रा। ये भी केरल को तमिलनाडु से जोड़ता है, तो ये कौन सा है, सेनकोट्टा दर्रा। तो दोस्तों ये क्वेश्चंस इस तरीके से आते हैं। आइए जानते हैं अब दक्कन के पठार के साथ ही साथ तटीय मैदान। तो तटीय मैदान जो हैं उनके बारे में भी जान लेते हैं। प्रमुख कौन-कौन से हैं, नाम क्या है उनका। तटीय मैदान। तटीय मैदान अगर हम लोग देखें तो हमारे पास तट कहाँ कहाँ पे है, तो इकसठ सौ किलोमीटर जो है हमारा तटीय भाग है। अगर पूरा कोस्टल एरिया देखें तो सात हज़ार पाँच सौ सोलह है किलोमीटर। तो इकसठ सौ किलोमीटर पे ही पहले देख लेते हैं छः हज़ार सौ किलोमीटर पे। इनमें जो तट के नाम है वो कैसे हैं, हम लोग इसको मिटा देते हैं ताकि आपको ये अच्छे से समझ में आ जाए, और आप इसको अच्छा ना भी मिटाएं तो आपको एक बार देखने में समझ में आना चाहिए। हम लोग कुछ इंडिकेटर बना लेते हैं कहाँ कहाँ से तट कौन से हैं। तो देखिए यहाँ पर पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट, दो हम लोग डिवीजन करेंगे। पश्चिम की तरफ पश्चिमी घाट, पूर्व की तरफ पूर्वी घाट। अब इसका डिवीजन कैसे किया गया है, तो इसका डिवीजन है कोंकण, कन्नड़, मालाबार। ठीक है, अब इसको यहाँ पे देखते हैं कि पश्चिमी घाट में कोंकण कहाँ है, तो कोंकण है गुजरात से लेके मंगलौर तक, गुजरात से लेके गोवा तक, माफ कीजिएगा गोवा तक कोंकण, यानी कि ये गुजरात का जो भाग है यहाँ से लेके गोवा तक का जो भाग है ये क्या है, इसको कहेंगे कोंकण तट, कोंकण तट। इसके बाद जो कर्नाटक का है यानी यहाँ मंगलौर तक, मंगलौर है ये, जो यहाँ तक का भाग है उसे कहेंगे कन्नड़। तो एक्चुअली इनका क्रम भी पूछा जाता है, उत्तर से दक्षिण क्रम क्या है, तो कोंकण, कन्नड़ और मालाबार से लेके कन्याकुमारी तक का जो एरिया है, वो मंगलौर से लेके कन्याकुमारी तक का, उसका क्या नाम है, तो मालाबार। तो ये हो गए आपके पश्चिमी भाग के डिवीजन, ये पूछे जाते हैं कोंकण, कन्नड़, मालाबार। अब आइए देखते हैं पूर्वी घाट। पूर्वी घाट में क्या है, तो पूर्वी घाट में आपको नाम याद रखना है उत्तरी सरकार तट, उत्तरी सरकार तट और कोरोमंडल तट, इसमें आपको दो याद रखने हैं। तो कैसे याद रखेंगे? उत्तरी सरकार तट जो है वो कहाँ से कहाँ तक है? तो उत्तरी सरकार तट अगर गंगा नदी के मुहाने से, इसको नदियों से ले लीजिए, गंगा नदी के मुहाने से कृष्णा नदी के मुहाने तक, ये यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक, तो ये एरिया क्या हो गया? ये हो गया उत्तरी सरकार, उत्तरी सरकार तट। और कृष्णा नदी से कावेरी नदी तक का, यानी कि पूरा कन्याकुमारी तक का जो एरिया है, इसे क्या कहेंगे? तो इसे कहेंगे कोरोमंडल। दोस्तों इससे संबंधित और भी बातें हैं जिनको भी हम लोग आगे पढ़ेंगे। अभी इनमें कौन-कौन से द्वीप हैं, कौन से झील हैं, कहाँ पर कौन सी खाड़ियाँ हैं, उनको भी अभी हम आगे पढ़ेंगे। अभी बहुत कुछ पढ़ना है, हम अभी टोपोग्राफी पढ़ रहे हैं। इस तरीके से मैप पे हम लोग पढ़ेंगे तो आपको ज़रूर समझ में आएगा। मुझे लगता है कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है। तो अगर आपको पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपके व्यूज़ आते हैं तो हमें अच्छे लगते हैं, कमेंट्स आते हैं तो हमें लगता है कि आप मन लगा के पढ़ रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपके लिए उपयोगी होगा। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में indian geography के दूसरे वीडियो के साथ। Good bye.